सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी और Bank Nifty की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है सोलह हज़ार पाँच सौ सत्तर पे और Bank Nifty जो ट्रेड कर रहा है आपका वो ट्रेड कर रहा है पैंतीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पे। अगर हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा पे देखते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे हमें क्लियरली दिखाई देगा कि जो सोलह छः सौ की कॉल है वहाँ पे पैंसठ लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है, जो कि काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट है और हम सोलह छः सौ के नीचे कामकाज करना स्टार्ट कर दिया है। वहीं अगर हम बात करें सोलह पाँच सौ पे, वहाँ पे अगर चौंतीस लाख का ऑलमोस्ट पैंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट साइड पे बात करें तो एटी टू लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है। तो किसी भी रीज़न से अगर हम सोलह पाँच सौ के नीचे फिसले तो फिर आपको काफ़ी हद तक ये जो लॉन्ग अनवाइंडिंग का प्रेशर मार्केट को नीचे ले जाता हुआ दिखाई देगा। फिर हमारे लिए सोलह चार सौ, सोलह तीन सौ पचास तक के टारगेट यहाँ पे ओपन होते हैं। ऊपर से जो सेलिंग देखने को मिल रही है उसमें जो टारगेट है वो सोलह पाँच सौ फिलहाल यहाँ पे स्टिक है। सोलह पाँच सौ तक एक बार निफ्टी जा सकता है। थोड़ी सी वीकनेस दिखा रहा है, चार्ट पे इंडिकेशन कर रहा है, बट सोलह पाँच सौ इंपॉर्टेंट लेवल होगा। सोलह पाँच सौ के नीचे फिसले तो फिर आपको जो गिरावट है वो और गहराती हुई दिखाई देगी। ठीक है, तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। यहाँ पे लेवल हमें पता चल गया ऑप्शन चेन के हिसाब से सोलह पाँच सौ इंपॉर्टेंट है आज के दिन का। चार्ट पे देखते हैं किस तरीके का प्राइस एक्शन बन रहा है। तो निफ्टी का चार्ट यहाँ पे क्लियरली आपकी आंखों के सामने और यहाँ पे जो प्राइस एक्शन बन रहा है वो नेगेटिव साइड पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपको दिख रहा है यहाँ से एक पुल बैक आया, फिर ये एक कह सकते हैं कंसोलिडेशन हुआ, फिर इसने ये पुल बैक करके अब ये एक शार्प गिरावट। अब अगर ये थोड़ी देर और इसी लेवल पे होल्ड करता रहता है तो ये फिर इस तरीके से नीचे जा सकता है। और जैसे ही कल का लो अगर ब्रेक होता है तो जाहिर सी बात है फिर एक चैनल है गैप, पूरा एक गैप का, वो मार्केट फिल करने की कोशिश करेगा, यानी एक अच्छी खासी गिरावट आज मार्केट में आ सकती है। तो थोड़ा सा आप उसके लिए तैयार रहिएगा। अभी ऑलमोस्ट निफ्टी फ्लैट है तो अराउंड सौ से डेढ़ सौ पॉइंट तक निफ्टी गिर सकता है, क्योंकि कल है एक्सपायरी और एक्सपायरी से एक दिन पहले अक्सर मार्केट ट्रेंडिंग हो जाता है। तो अभी आप फोकस रखो सोलह पाँच सौ के लेवल पे, सोलह पाँच सौ ब्रेक होता है तो आपको एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, नीचे आपको सोलह चार सौ तक का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ध्यान रखना इस लेवल को। अगर आप समझोगे तो यहाँ पे देखो पंद्रह मिनट के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो सिंपल सी चीज़ है, ये लेवल इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसको होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। जैसे ये लेवल ब्रेक होता है तो फिर ये एक चैनल है जो कि करीब करीब एक गैप का है और गैप फिल कर सकता है मार्केट, क्योंकि दो दिन का कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा, ये हमें जो देखने को मिलेगा। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं Bank Nifty की। तो Bank Nifty देखो थोड़ा सा होल्ड करने की कोशिश कर रहा है, बट मुझे लगता नहीं है कि ये होल्ड कर पाएगा यहाँ पे। अगर निफ्टी में सेलिंग कंटिन्यू होती है तो ये हो सकता है थोड़ी देर बाद यहाँ पे गिरावट दिखा दे, क्योंकि वन वे रिकवरी आई है, उसके बाद ये हो सकता है वन वे फॉल भी यहाँ पे दिखा सकता है। बट Bank Nifty के लिए इंपॉर्टेंट कल का लो है, ये कल के लो तक ईजिली जा सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए।
बाइंग की यहाँ पे कोई भी फ़िलहाल रिकमेंडेशन नहीं है कि वो के ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस कंटिन्यूसली बने हुए हैं और वो रेजिस्टेंस यहाँ पे फेस होते हुए दिखाई देंगे तो ऊपर सेलिंग प्रेशर ज़रूर रहेगा यहाँ पे निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर। तो थोड़ा सा आप नेगेटिव भी सोच सकते हो, एक लॉट दो लॉट में आप यहाँ पे शॉर्ट साइड पे कामकाज कर सकते हो। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो करंटली देख लेते हैं इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाके जो डाउ फ्यूचर है वो 131 पॉइंट ऊपर है और नैस्डैक फ्यूचर फ्लैट है। तो अगर ये नेगेटिव हो जाते हैं तो फिर हमारे लिए मार्केट के लिए थोड़ा सा और कह सकते हैं सेंटीमेंट नेगेटिव होता हुआ दिखाई देगा। फिर ये अराउंड आप कह सकते हो कि नीचे की तरफ ही बढ़ने की कोशिश करेंगे। तो ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पे दिमाग में रखने हैं और उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे ट्रेडिंग करनी है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।